आप सभी को मेरा नमस्कार है। तो आप सभी का क्या हालचाल? देखो, सबसे पहली बात है ना सर कि आपके सामने जो Book दिखाई दे रहा होगा ना, जिसका नाम है अर्थव्यवस्था, यानी कहने का सेंस है ना कि Economics का, यानी ये Book का पूरा का पूरा निचोड़ Objective हम लेकर के आए हैं। यानी कहने का सेंस है ना मेरे दोस्त कि Economics में इतना से बाहर Objective आ ही नहीं सकता है, क्योंकि जो आपके सामने Book दिख रहा है ना, ये Book पूरा का पूरा निचोड़ है। तो सबसे पहले बस हम एक ही बातें कहेंगे कि इस क्लास को पूरा देख लेना और फिर अपने दिल पे हाथ रख करके अपने दिल से पूछना कि सच में जो संदीप कुमार पढ़ाया वो एग्जाम में पूछेगा कि नहीं पूछेगा, और सच में जो संदीप कुमार Objective करवाया ये पूरा का पूरा Book निचोड़ Objective है या नहीं है। क्योंकि मेरे दोस्त ये Book में जो पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, वो पूरा का पूरा सवाल हम आपके सामने लेकर के चले आए हैं। तो बाकी सर हम क्लास को आगाज कर देते हैं, लेकिन क्लास को शुरू करने से पहले बस हम एक ही बातें कहेंगे कि सच में आपके दिल में आग है, सच में आपकी आंखों में अपने मम्मी पापा के फिक्र को फक्र में बदलना चाहते हो, सच में आपकी आंखों में उस झोपड़ी वाला घर को महल में बदलने की सपना है, सच में आपकी आंखों में वहां तक पहुंचने की सपना है जहां तक मेरे दोस्त लोग जाने के लिए तरसते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इस क्लास को शुरू करने से पहले सबका कमेंट बॉक्स में कमेंट होनी चाहिए मिशन 475 प्लस, मिशन 95% प्लस, इतना लिख करके कमेंट कर दोगे ना तो दिल में ऑटोमेटिक आग आ जाएगा कुछ देर के लिए। ठीक है सर, बाकी हम क्लास को आगाज कर देते हैं। ठीक है, आ जाइएगा। सबसे पहले एक बात और बता देना चाहता हूं कि हम आपको डेली क्रैश कोर्स जो है ना मेरे दोस्त, वो शाम को 6 बजे हम आपको यूट्यूब पे डेली क्रैश कोर्स पढ़ा रहे हैं सर, जिसका प्लेलिस्ट भी आपको बना हुआ है। ठीक है, साथ ही हम आपको Science में टॉप 150 सब्जेक्टिव करवा रहे हैं, टॉपर सीरीज, सोशल Science में टॉप 140 सब्जेक्टिव करवा रहे हैं। वो तमाम चीजों का पीडीएफ, वो तमाम चीजों का क्लासेस का जो प्लेलिस्ट का लिंक होगा ना, उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, या फिर जाकर के आप यूट्यूब पे देख सकते हो सर। ठीक है, सबसे पहले कहता क्या है सर, पहला क्वेश्चन आपके सामने। अच्छा, आप पता है क्या कहोगे, आपके दिल और दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि आए सर जी ये पूरा का पूरा सवाल को लिखना पड़ेगा, तो नहीं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्ले, अ, टेलीग्राम का लिंक होगा, उस टेलीग्राम चैनल को जाकर के ज्वाइन कर लेना, ये पूरा का पूरा पीडीएफ आपको वहां पे मिल जाएगा। ठीक है, या फिर टेलीग्राम पे जाकर के सर्च करना, या फिर टेलीग्राम पे जाकर के सर्च करोगे ना संदीप कुमार ऑफिशियल, ज्यादा कुछ नहीं करना। क्या करना है मेरे दोस्त, संदीप कुमार ऑफिशियल, जैसे इतना सर्च करोगे ना टेलीग्राम पे तो हम आपके सामने आ जाएंगे, उसे ज्वाइन कर लेना, वहां पे आपको सारा का सारा पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, बाकी सर अब हम आते हैं क्वेश्चन की दुनिया में। पहला कहता है निम्न में, निम्न को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है, मतलब निम्न में से किसे प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। सबसे पहले यह समझना कि क्षेत्र के आधार पर हमने क्या कहा, क्षेत्र के आधार पर, क्षेत्र के आधार पे अर्थव्यवस्था को, किसको? अर्थव्यवस्था को क्षेत्र के आधार पे अर्थव्यवस्था को, आधार पे अर्थव्यवस्था को तीन भागों में बांटा गया। हमने क्या कहा कि क्षेत्र के आधार पे अर्थव्यवस्था को तीन भागों में बांटा गया, ठीक है। सबसे पहला क्या है? तो हमारा प्राथमिक क्षेत्र। सबसे पहला हमारा क्या है? तो प्राथमिक क्षेत्र, ठीक है। अब मेरी बातों को समझिएगा, सबसे पहला क्षेत्र हमारा क्या है? प्राथमिक क्षेत्र। दूसरा हमारा क्या है सर? तो द्वितीय क्षेत्र। क्या है हमारा? तो दूसरा हमारा है द्वितीय क्षेत्र, ठीक है। अब मेरी बातों को समझिएगा। और तीसरा हमारा क्या है? तो तीसरा हमारा है तृतीय क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र? तृतीय क्षेत्र, ठीक है। तो हमने क्या कहा कि निम्न में को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। तो प्राथमिक क्षेत्र में हमारा कौन सा आता है? तो प्राथमिक क्षेत्र में आता है हमारा कृषि क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र? कृषि क्षेत्र, ठीक है। हमें बोला है कि निम्न को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। प्राथमिक क्षेत्र किसे कहा जाता है? तो प्राथमिक क्षेत्र में हमारा आता है कृषि क्षेत्र। और द्वितीयक क्षेत्र में क्या आता है? तो द्वितीयक क्षेत्र में आता है उद्योग क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र आता है? उद्योग क्षेत्र। और तृतीयक क्षेत्र में क्या आता है? तो तृतीयक क्षेत्र में आता है सेवा क्षेत्र, ठीक है। हमने क्या कहा? सेवा क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र? सेवा क्षेत्र। अब मेरी बातों को समझना सर, आपका एग्जाम कभी-कभी ऐसे पूछेगा कि प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है किसे? तो कृषि क्षेत्र को। द्वितीयक क्षेत्र किसे कहा जाता है? तो उद्योग क्षेत्र को। तृतीयक क्षेत्र किसे कहा जाता है? तो सेवा क्षेत्र को, ठीक है। इस बात को नोट कर लेना और ये नोट करके अपने हाथ में इस बात को, ये तीन में से ये तीनों को स्टार मार लेना, ठीक है। और ये तीन गो में से एक Objective में पक्का पूछेगा कभी कभी। जैसे यहां पे क्या पूछा है कि निम्न को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है, मतलब निम्न में से किसे प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है? तो कृषि क्षेत्र को आ, प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है। अगर पूछता कि निम्न को द्वितीयक क्षेत्र कहा जाता है, मतलब द्वितीयक क्षेत्र किसे कहा जाता है? तो द्वितीयक क्षेत्र जो है ना वो औद्योगिक क्षेत्र को कहा जाता है। और पूछता कि निम्न में से किसे तृतीयक क्षेत्र कहा जाता है? तो तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है। यहां तक किसी को दिक्कत? तो क्या मैंने जो बोला वो चमका न जी? अरे एस या नो तो बोलो न जी। तो अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ तो बढ़ो न जी। अगला सवाल क्या कहता है? अगला क्वेश्चन कहता है कि इनमें कौन से देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? इनमें कौन सा देश है जहां मिश्रित अर्थव्यवस्था है? तो अमेरिका होगा या फिर चीन होगा या फिर भारत होगा या फिर इनमें से कोई नहीं। कुछ नहीं करना है, जैसी सवाल में पढ़ना है मिश्रित अर्थव्यवस्था, ठीक है। हमने क्या कहा? जैसी सवाल में पढ़ना है मिश्रित अर्थव्यवस्था, तो आंख को बंद करना है और क्या मार देना है? भारत मार देना है, क्योंकि भारत ही एक ऐसा देश है जहां पे सभी समुदाय के लोग, सभी धर्म के लोग, सभी जाति के लोग, सबका अलग अलग मान्यता प्राप्त है और सभी लोग मिलजुल करके रहते हैं। तो हमसे बोला कि मिश्रित अर्थव्यवस्था, तो हमारा मिश्रित अर्थव्यवस्था में क्या होगा? भारत होगा सर, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर तीन की तरफ। तीन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? तीन नंबर सवाल कहता है ना कि भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था?
हमने क्या कहा कि भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? तो 15 मार्च 1950 को या फिर 15 सितंबर 1950 को या फिर 15 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को या फिर इनमें से कोई नहीं। देखो सर, हमें बोलेगा ना कि भारत में योजना आयोग का गठन, हमने क्या कहा, इसमें दो टाइप का सवाल पूछेगा कि भारत में योजना आयोग का गठन, भारत में योजना आयोग का गठन जब आपसे पूछेगा गठन, हमने क्या कहा, भारत में योजना आयोग का जब गठन पूछेगा ना तो 15 मार्च 1950 मारना। हमने क्या कहा, जब भारत में योजना आयोग का गठन पूछेगा ना तो 15 मार्च 1950 मारना। अगर आपसे पूछेगा कि भारत में योजना आयोग का भंग कब किया गया है, अगर आपसे पूछेगा भंग, अगर आपसे पूछेगा भंग, तो भंग कब किया गया था, तो भंग किया गया था 17 अगस्त दो हजार चौ-, सॉरी, दो हजार चौदह को, ठीक है, यानी 17 अगस्त, 17 अगस्त 2000 कितना 14 को इसको भंग कर दिया गया है, ठीक है। इस बात को नोट कर लेना सर, अपने कॉपी में स्टार मार करके इसको नोट कर लेना कि योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को किया गया था। योजना आयोग को भंग कब कर दिया गया था, तो 17 अगस्त उन्नीस सौ, सॉरी, 2014 को भंग कर दिया गया है, ठीक है। यहां तक सबको समझ में आया कि नहीं आया मेरे दोस्त? समझ में आया तो सवाल नंबर कितना की तरफ आते हैं, 4 की तरफ आते हैं, ठीक है। थोड़ा सा पेशेंस बना करके रहना है मेरे दोस्त, और खुद में खुद से वादा करना है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि हम भी वही धरती से हैं जो धरती राजेंद्र प्रसाद की धरती है, जो धरती दशरथ मांझी की धरती है, ठीक है सर। इतने बड़े बड़े महान पुरुष इस धरती से है मेरे दोस्त, तो हम क्यों डरेंगे समस्याओं से? डरेंगे नहीं, समस्याओं से लड़ेंगे, और जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे, और खुद से छोड़ेंगे नहीं, और खुद से वादा करना है कि अब की बार घर तभी जाएंगे जब अपने नाम के आगे टॉपर लगाएंगे, ठीक है सर। आ जाइएगा, हमने क्या कहा सर, हमने कहा ना कि जिस देश का राष्ट्र राष्ट्रीय आय अधिक होता है उसे क्या कहा जाता है। देखो सर, जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है, मेरी बातों को समझना सर, जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होगा ना, मेरी बातों को समझना, अगर राष्ट्रीय आय, अगर राष्ट्रीय आय अधिक होगा, ठीक है, अगर राष्ट्रीय आय अधिक होगा तो वहां के प्रति व्यक्ति आय अधिक होगा। हमने क्या कहा, जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होगा तो वहां का प्रति व्यक्ति आय अधिक होगा, और ऐसे देश को हम लोग कहते हैं विकसित देश। कौन सा देश कहते हैं? विकसित देश। क्या कहते हैं? विकसित देश कहते हैं। क्या कहते हैं? विकसित देश कहते हैं, ठीक है सर। आ जाना, और इसी में नोट कर लेना कि जिस देश का राष्ट्रीय आय, जिस देश का राष्ट्रीय आय कम होता है उस देश को कहते हैं अविकसित देश। क्या कहते हैं? अविकसित देश। क्या कहते हैं? अविकसित देश, ठीक है। क्या कहते हैं?
विकसित, अविकसित, अविकसित देश। क्यों? क्योंकि जिस देश का राष्ट्रीय आय कम होगा वहां का प्रति व्यक्ति आय कम होगा, और जब प्रति व्यक्ति आय कम होगा मतलब गरीबी ज्यादा होगा। ठीक है सर, हमने क्या कहा कि जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है, मतलब जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होगा उसे हम लोग कहेंगे विकसित देश, और जिस देश का राष्ट्रीय आय कम होता है उसे कहते हैं हम लोग अविकसित देश। क्योंकि जब राष्ट्रीय आय कम, एकर मतलब प्रति व्यक्ति आय कम। हमने क्या कहा है, सुनो इन्हें, हम हमने कहा कि राष्ट्रीय आय कम, इसका मतलब प्रति व्यक्ति आय कम, और जब प्रति व्यक्ति आय कम एकर मतलब आप विकसित देश। ठीक है सर, आइएगा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, पांच नंबर सवाल की तरफ आइएगा। पांच नंबर सवाल को एक बार जरा दिल से पढ़िएगा, क्वेश्चन बड़ा रोमांचक है, मन-, सवाल बड़ा बेहतरीन है सर। ठीक है, कहता है इनमें से किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है। सर ये सवाल को ना आंख को बंद कर लेना, ए आंख को बंद कर लेना और आंख बंद करके एक बार ऐसे टिटकोरना, और जहां पे तुम्हें बिहार दिखे वहीं पे मार देना ठप्पा, मैटर खत्म। ठीक है, तो पिछड़ा राज्य किसे कहा जाता है सर? तो बिहार को कहा जाता है। ठीक है, आइएगा सवाल नंबर कितना, तो सवाल नंबर छह की तरफ। देखो सर, बिहार भले पिछड़ा राज्य है सर, लेकिन बिहार को, बिहार में है तो बड़ा गर्व होता है। क्यों? बिहार पिछड़ा राज्य होते हुए भी, इस बात को समझना, हमारा राज्य भले ही बिहार पिछड़ा राज्य है, लेकिन बिहार पिछड़ा राज्य होते हुए भी सबसे ज्यादा देश में योगदान देता है बिहार, सबसे ज्यादा आईएएस देता है बिहार, सबसे ज्यादा इंजीनियर देता है बिहार, सबसे ज्यादा डॉक्टर पैदा करता है बिहार। तो काहे कहेंगे पिछड़ा राज्य रे? हाँ, छाती ठोक के कहेंगे हम बिहारी हैं। ठीक है सर, आइएगा। कहता है ना सर कि सन 2008 से 2009 के अनुसार भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय क्या था? हमने क्या कहा कि सन 2008 से 9 के अनुसार भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय क्या था? बाईस हजार पांच सौ तिरपन रुपया, पच्चीस हजार चार सौ चौरानवे रुपया, छह हजार छह सौ सोलह रुपया, चौवन हजार आठ सौ पचास रुपया। देखो सर, हमें बोलेगा ना कि सन 2008 से 2009 के अनुसार भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय, तो प-, 2008 से लेकर के 2009 तक में ना भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय था पच्चीस हजार चार सौ चौरानवे रुपया। ठीक है सर, हाँ आइएगा सवाल नंबर कितना, सात नंबर क्वेश्चन की तरफ आइएगा। सात नंबर सवाल क्या कहता है कि भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है किससे? भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है किसको? भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है एक जनवरी से लेकर के इकतीस दिसंबर तक, या फिर एक जुलाई से लेकर के इकतीस जून तक, या फिर एक अप्रैल से लेकर के एक मार्च तक, या फिर एक सितंबर से लेकर के एक अगस्त तक।
देखो सर, ये सात नंबर क्वेश्चन ना, ये सात नंबर क्वेश्चन जल्दी से जल्दी आप सब कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, चाहे आप इस वीडियो को कभी भी क्यों नहीं देख रहे हो। ऐसा मत सोचना कि इस वीडियो को तो हम लास्ट में देख रहे हैं तो हम कहाँ कमेंट करेंगे। अरे करो ना कमेंट मेरे दोस्त, क्योंकि जानता है ये कमेंट करने से तुम्हें चार सबसे बड़ा फायदा है। पहला फायदा तो ये है ना कि आप अपने अनुभव को, आप अपने एक्सपीरियंस को अनुभव कर लोगे, ठीक है, कि हमने गलत कमेंट किया या सही किया। दूसरी बात क्या है मेरे दोस्त कि खुद में जब पढ़ाई करते हो तो हमेशा बोल बोल के पढ़ाई करो, क्योंकि इंसान के पास दो चीजें होती हैं, एक दिल और दिमाग, ठीक है। दिमाग तो रहेगा संदीप कुमार पढ़ा रहा है, लेकिन दिल कहीं और ही रहेगा। कल छोला भटूरा खाए थे ना, आहा। सर ये सब चीजें बिल्कुल गलत है सर, ठीक है। तो जैसे जैसे मास्टर जी बोलते हैं वैसे वैसे किया करो, ठीक है। हमने क्या कहा, वित्तीय वर्ष कहा जाता है। देखो सर हमसे पूछा है वित्तीय वर्ष कहा जाता है, तो वित्तीय वर्ष जो है ना वो एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च तक कहा जाता है, ठीक है। वित्तीय वर्ष कब कहा जाता है, तो एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च तक को वित्तीय वर्ष कहा जाता है। अगला क्या कहता है, आठ नंबर क्वेश्चन, ठीक है। सवाल नंबर आठ को जरा देखिएगा। सवाल कहता है ना कि भारत में किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, मतलब भारत में कौन सा राज्य है जहां प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। मेरी बातों को समझना सर कि अगर प्रति व्यक्ति आय, हमने क्या कहा, अगर प्रति व्यक्ति आय, अगर प्रति व्यक्ति आय, इसका मतलब क्या, प्रति व्यक्ति आय क्या है, अधिक है। अगर प्रति व्यक्ति आय अधिक है इसका मतलब वो कौन सा राज्य है, तो वो हमारा विकसित राज्य है। हमने क्या कहा, प्रति व्यक्ति आय अधिक है इसका मतलब वो कैसा राज्य है, तो वो विकसित राज्य है। जिस राज्य का, जिस राज्य का प्रति व्यक्ति आय अधिक है इसका मतलब वो विकसित राज्य है। हमारा बिहार विकसित राज्य नहीं है, इसका मतलब यहाँ का प्रति व्यक्ति आय कम है। पंजाब से ज्यादा प्रति व्यक्ति आय हमारा गोवा का है, हरियाणा से ज्यादा प्रति व्यक्ति आय गोवा का है, ठीक है सर। हाँ, तो हमसे बोलेगा ना कि भारत में किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय सबसे ज्यादा है, भारत में कौन सा राज्य है जहां प्रति व्यक्ति आय सबसे ज्यादा है, तो भारत में एक गोवा जो राज्य है ना वहां प्रति व्यक्ति आय क्या है, सबसे ज्यादा है। बट आप एक चीज बताना सर कि हमारा गोवा का राजधानी कहाँ है। एक बार सबको ही कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देगा गोवा का राजधानी कहाँ है, एक बार शिद्दत और प्यार और मोहब्बत के साथ कमेंट कर देना। सवाल नंबर नौ की तरफ आइएगा सर। नौ नंबर क्वेश्चन का कहत है, नौ नंबर सवाल कहता है ना कि भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है। अभी जस्ट हमने क्वेश्चन पढ़ाया है, तो नौ नंबर को जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, और जो नहीं करेगा ना ओकर शादियों ना हुई। अरे भाई अभी जस्ट तुमको संदीप कुमार पढ़ाया है इस चीज को, तो जल्दी से जल्दी कमेंट करो, ठीक है। आइएगा सर सवाल नंबर कितना, दस की तरफ। सवाल नंबर दस क्या कहता है कि भारत में किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। आ, अभी अच्छा क्वेश्चन रिपीटेड कर दिया, टाइपिंग वाला का गलती है, ठीक है। आ जाओ, आते हैं सर क्वेश्चन नंबर अगला की तरफ, ठीक है। अगला सवाल क्या कहता है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। अच्छा, बिहार में कौन सा जिला है जहां प्रति व्यक्ति आय सबसे ज्यादा है? देखो सर, हमें बोला है कि मतलब बिहार, बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सबसे ज्यादा है, मतलब जिस जिले का प्रति व्यक्ति आय सबसे ज्यादा होगा वो जिला विकसित होगा। अब समझना सर, हमें आपको लगता है कि पटना, गया, शिवहर और नालंदा, पटना पटना सबसे ज्यादा विकसित जिला है पूरे बिहार में, इसीलिए पटना सबसे ज्यादा विकसित जिला होने के कारण पटना को बिहार का राजधानी बनाया गया है। गया से ज्यादा है, शिवहर से ज्यादा, नालंदा से ज्यादा है, ठीक है। आइएगा सर, अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, बारह नंबर सवाल। बारह नंबर क्वेश्चन को जरा गौर से पढ़िएगा और समझिएगा दिल से। कहता है क्या कि गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला सबसे लोकप्रिय साधन क्या है। हमने क्या कहा कि गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला सबसे लोकप्रिय साधन क्या है। गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला सबसे लोकप्रिय साधन क्या है। सवाल नंबर बारह को दिल से पढ़ना सर, सबसे लोकप्रिय साधन क्या है, सबसे लोकप्रिय साधन क्या है। देखो सर, हमने क्या कहा कि गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला, गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला, गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला सबसे लोकप्रिय साधन क्या है? तो देसी बैंकर गलत बात, महाजन सबसे लोकप्रिय साधन क्या है? महाजन, ठीक है, व्यापारी नहीं महाजन, सहकारी नहीं महाजन, ठीक है सर। हाँ आइएगा सवाल नंबर कितना, तेरह नंबर की तरफ। तेरह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, जरा दिल से समझिएगा। कहता है इनमें से कौन संस्थागत वित्त का साधन है, इनमें से कौन संस्थागत वित्त का साधन है। देखो सर, सेठ साहूकार गलत बात, सेठ साहूकार गलत बात, रिश्तेदार गलत बात, रिश्तेदार से कभी पैसा लेना मत वरना खत्म जा, सोच लो कि रिश्तो खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो हमें पूछा कि निम्न में से कौन संस्थागत वित्त का साधन है, संस्थागत वित्त का साधन है। तो संस्थागत वित्त का साधन बोलेगा ना, इस बात को समझना कि संस्थागत, संस्थागत वित्त का साधन बोलेगा ना, संस्थागत वित्त का साधन बोलेगा ना तो व्यवसायिक बैंक मार देना। हमने क्या कहा, संस्थागत वित्त का साधन बोलेगा ना तो क्या मारना है, व्यवसायिक बैंक मारना है, यानी ऑप्शन नंबर क्या मारना है, सी मारना है, ठीक है। अगला आइएगा सवाल नंबर कितना, तो चौदह की तरफ। कहता है भारत के केंद्रीय बैंक कौन है। अच्छा, भारत का केंद्रीय बैंक कौन है, भारत का केंद्रीय बैंक कौन है? तो भारत का केंद्रीय बैंक आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, या फिर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है, या फिर स्टेट, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, या फिर पंजाब नेशनल बैंक है। देखो सर, हमें बोला है कि भारत का केंद्रीय बैंक कौन है, तो भारत का केंद्रीय बैंक आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। अच्छा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब किया गया था? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब किया गया था? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना किया गया था एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी को, ठीक है। हमने क्या कहा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब किया गया था, तो एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी को। इसे क्या कर लेना, नोट कर लेना, ठीक है सर। हमने क्या कहा कि भारत के केंद्रीय बैंक कौन है, तो भारत का केंद्रीय बैंक हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब किया गया था? 1 अप्रैल 1935 ईस्वी को। आप जरा बताना मेरे दोस्त कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब किया गया था? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब किया गया था? प्लीज मेरे दोस्त आप सब कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, क्योंकि जब आप कमेंट बोले बुके से देख के कमेंट करो, लेकिन जरूर करो, ठीक है, ताकि इससे आप एक नॉलेज तो आपको बढ़ेगा ना सर, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर 15 की तरफ। ये 15 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, जरा गौर से समझिएगा। सवाल कहता है ना कि राज्य में कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंकों की संख्या कितनी है। मतलब हमारे कहता है राज्य में कार्यरत, मतलब राज्य में केंद्रीय सहकारी बैंकों की संख्या कितनी है। राज्य में कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंकों की संख्या कितनी है? तो जब बोलेगा कि राज्य में कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंकों की संख्या 50 नहीं होगा, 75 नहीं होगा, 35 नहीं होगा, कितना होगा? 25 होगा, ठीक है सर। हमने क्या कहा कि राज्य में कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंकों की संख्या कितनी है, तो राज्य में कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंकों की संख्या 25 है, यानी कहने का सेंस ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी होगा। मेरे दोस्त मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं, कुछ सिखाना चाहता हूं, कुछ दिखाना चाहता हूं, क्योंकि मेरा मतलब है आपकी आंखों में खुशियों का आंसू देना, ठीक है सर। इसीलिए मैं आप सबको एक सबसे बड़ी बात यह बता देना चाहता हूं कि Class 10th का जो हम तमाम क्लासेस लेते हैं, Objective का तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाता है, साथ ही आप लोग टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया होगा। ज्वाइन करने का सबसे बड़ा फायदा क्या है ना कि वहां पे आपको तमाम पीडीएफ जाता है टेलीग्राम पे, और साथ ही आपको टेलीग्राम पे हम इंफॉर्मेशन देते हैं, सब कुछ देते हैं टेलीग्राम पे, ठीक है सर। हाँ, लेकिन हम आपको बताना क्या चाहते हैं सर, तो Class 10th के ऑल सब्जेक्ट का पीडीएफ नोट्स, क्योंकि इस पीडीएफ को सबसे ज्यादा टीचर लोग रिस्पॉन्स दे रहे हैं, क्योंकि पीडीएफ में इतनी ताकत है ना मेरे दोस्त कि मैं क्या बताऊं, इसकी तारीफ जितना कर देंगे सर उतना कम पड़ जाएगा, ठीक है। क्योंकि ये पीडीएफ जो है ना सर, मैंने कई वीडियो में दिखाया है, बट क्या मैं बार बार दिखाऊं। देखो सर, इसका डेमो पीडीएफ मेरे पास होगा, कहाँ गया डेमो पीडीएफ, डेमो पीडीएफ, क्योंकि मैंने डेमो पीडीएफ इसका रखा हुआ रहता है सर। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ भाई, मैं दिखा, रुको पूरे दिखा देता हूँ, क्योंकि सर आप लोग देखोगे तो मैं पूरे दिखा दूंगा सर, ठीक है। हाँ देखो, सबसे पहले मैं आपको यहाँ देखना जरा, यहाँ ऐसे देखिएगा, ये आपको देखो सर Class 10th का, ठीक है, चैप्टर वाइज Objective और सब्जेक्टिव का पीडीएफ नोट्स, Class 10th की ऑल सब्जेक्ट का, सिर्फ मैथ को छोड़कर, क्योंकि मैथ खुद मैं यूट्यूब पे पढ़ाता हूं और मैथ रटने वाले चीजें नहीं है, इसलिए मैं उसका पीडीएफ नहीं देता हूं, ठीक है। सारे सब्जेक्ट का, मैथ को छोड़ करके बाकी और सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज Objective और सब्जेक्टिव मैंने अपने हाथों से छाटा है। और इस बात को नोट कर लेना मेरे दोस्त, अपने दिल में नोट कर लेना कि 110% गारंटी है कि इतना से बाहर एक भी सवाल नहीं फंसेगा।
क्योंकि मैं आपको तीन तरह से क्वेश्चन दे रहा हूं। सबसे पहले आपको पूरे का पूरे सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज Objective और सब्जेक्टिव पूरा दे रहा हूं, फिर साथ ही हम आपको उसी में गेस क्वेश्चन भी दे रहा हूं, ठीक है। हाँ, और जो मिलेगा कहां सर, तो आपको साइंस का मिलेगा, सोशल साइंस का मिलेगा, हिंदी और बुक और ग्रामर दोनों मिलेगा, ठीक है, इंग्लिश बुक और ग्रामर दोनों मिलेगा, संस्कृत बुक और ग्रामर मिलेगा सर, ठीक है। यानी तमाम पीडीएफ नोट्स मिलेगा कहां पे, तो उम्मीद व्हाट्सएप ग्रुप में। उम्मीद व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कैसे करेंगे, जिसका फी क्या है, देखो सर एक साल में वो टी शर्ट मत खरीदना, क्योंकि इतना कम दाम में टी शर्टो नहीं देता होगा। मान लो गंजी का फी है सर, ठीक है, जिसका प्राइस आपको मेरे दोस्त दो सौ निन्यानवे रुपये, एक सौ निन्यानवे रुपया है, लेकिन हम एक सौ निन्यानवे को हटा करके मात्र एक सौ पचास रुपया ले रहे हैं। अब इससे ज्यादा कम क्या कर ले, लेकिन इसका प्राइस मात्र एक से दो दिनों का ऑफर ये और है, ठीक है सर। हाँ, तो आप लोग प्लीज इसका जाकर के उम्मीद व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लो। और उम्मीद व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कैसे करेंगे, तो आपके सामने जो नंबर दिखाई दे रहा है ना बहत्तर पंचानवे वाला नंबर, उसी नंबर पे आपको पे फोन चलता है, गूगल पे चलता है, पेटीएम चलता है। साथ ही वही व्हाट्सएप नंबर के डीपी में क्यूआर कोड लगा होगा, तो आप वो क्यूआर कोड पे भी पेमेंट कर सकते हो, खुद से भी पेमेंट कर सकते हैं या फिर किसी से करवा भी सकते हैं, भैया से, भाभी से, साली तो नहीं होगी, यानी किसी से आप पेमेंट करवा करके उसका स्क्रीनशॉट कर लेना है और वो पेमेंट का स्क्रीनशॉट आपको उसी व्हाट्सएप नंबर पे भेज देना है और आपको मैसेज में लिख देना है सर कि मुझे उम्मीद व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर दीजिए। एक मिनट के अंदर में आपके पास पूरे का पूरे पीडीएफ उस पर भेज दिया जाएगा। साथ ही आपको सोशल साइंस में 140 सब्जेक्टिव भेज दिया जाएगा, साइंस में 150 सब्जेक्टिव भेज दिया जाएगा। वो तमाम क्लासेस जो हम आपको लेंगे वो पूरा का पूरा वहां पे पीडीएफ जाएगा, ठीक है सर। हाँ आइएगा सर, हमने क्या कहा, हमने क्या कहना चाह रहा हूं सर, हम कहना चाह रहा हूं ना, इस 16 नंबर सवाल की तरफ आइएगा। 16 नंबर सवाल क्या कहता है, जरा गौर फरमाइएगा। इस सवाल नंबर 16 कहता है ना कि दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाली संस्था कौन सी है। मतलब दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाली संस्था कौन सी है, दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाली संस्था कौन सी है, कृषक महाजन या फिर भूमि विकास बैंक या फिर प्राथमिक कृषि शाखा समिति या फिर इनमें से कोई नहीं। देखो सर, हमें बोला कि दीर्घकालीन ऋण मतलब लंबे समय के लिए ऋण देने वाला कौन है, तो लंबे समय के लिए ऋण देने वाला भूमि विकास बैंक है, ठीक है। लंबे समय के लिए ऋण देने वाला कौन है, भूमि विकास बैंक है। अब देखो सर, कहेगा सर भूमि विकास बैंक क्या है, तो भूमि विकास बैंक जो है ना सर, इसका पहला नाम था जिला सहकारी कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, ठीक है। ये भूमि विकास बैंक का पहले जो नाम था वो हमारा था जिला सहकारी कृषि। इसका पहला नाम क्या था, जिला सहकारी। हमने क्या कहा, जिला सहकारी जिला सहकारी कृषि बैंक, ठीक है, जिला सहकारी कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, ठीक है, और, और ग्रामीण विकास बैंक, ठीक है, और ग्रामीण विकास बैंक, ठीक है, ग्रामीण विकास बैंक इसका पहले नाम था, ठीक है सर। लेकिन इसका नाम को 1961 ईस्वी में क्या कर दिया गया, चेंज कर दिया गया, ठीक है। इसका नाम 1961 ईस्वी में क्या कर दिया गया, बदल दिया गया। अब हमें हो गया कि दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाला क्या है, तो हमारा भूमि विकास बैंक है, ठीक है। आइएगा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, सत्रह नंबर सवाल। सत्रह नंबर सवाल को जरा पढ़िएगा दिल से। कहता है कि भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है। सर ये सत्रह नंबर में खतरा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये सवाल नंबर सत्रह जो है ना वो सब कोई जानता है, ठीक है। कहता है भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है, तो भारत की वित्तीय राजधानी मुंबई को कहा जाता है, ना कि पटना को, ना कि बंगलौर को, ना कि दिल्ली को, ठीक है सर। हमारा वित्तीय राजधानी पूछा है, भारत की राजधानी नहीं पूछा, भारत का वित्तीय राजधानी पूछा। तो वित्तीय राजधानी किसको कहा जाता है, मुंबई को कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि इसीलिए तो कहा जाता है मुंबई जो है वो सपनों वाली शहर है, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर 18 की तरफ। कहता है देश में अभी कार्यरत क्षेत्रीय बैंक की संख्या कितनी है। देश में अभी कार्यरत क्षेत्रीय बैंकों की संख्या कितनी है। देखो सर यहां समझना, हमसे पूछा है ना, हमसे पूछा है ना क्षेत्रीय बैंकों की संख्या, हमसे पूछा है क्षेत्रीय बैंकों की संख्या। जब क्षेत्रीय बैंकों की संख्या पूछेगा ना तो एक सौ छियानवे मारना। हमने क्या कहा, हमने कहा है कि भारत में क्षेत्रीय बैंकों की संख्या, तो भारत में सॉरी देश में अभी कुल मतलब कार्यरत क्षेत्रीय बैंकों की संख्या, तो कार्यरत क्षेत्रीय बैंकों की संख्या कितना है, एक सौ छियानवे है, ठीक है। कार्यरत क्षेत्रीय बैंकों की संख्या कितना है, एक सौ छियानवे है। यानी कहने का सेंस है ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आइएगा कितना, उन्नीस नंबर की तरफ। उन्नीस नंबर सवाल क्या कहता है मेरे दोस्त, कहता है ना कि व्यवसायी बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, मतलब व्यवसायी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, व्यवसायी बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, मतलब साफ शब्दों में यह है। देखो सर हमें बोलेगा कि व्यवसायी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, तो उन्नीस सौ छियासठ में, उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर में। देखो सर ये सवाल लगभग लोग जानते होंगे। हमसे बोला कि व्यवसायी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, तो व्यवसायी बैंकों का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया। तो क्या मैंने जो बोला वो चमका ना जी, अरे एस या नो तो बोलो ना जी, तो अगले सवाल की तरफ तो बढ़ो ना जी। सवाल नंबर बीस क्या कहता है सर, बीस नंबर क्वेश्चन कहता है ना, बड़ा अच्छी भाव में कहता है। बीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है क्या कि आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है। <laughs> हमने भी जस्ट पढ़ाया है सर, याद कर लो वरना मार खाओगे। हमने प्राथमिक क्षेत्र में कृषि क्षेत्र को रखा, द्वितीय क्षेत्र में हमने उद्योग क्षेत्र को रखा और तृतीय क्षेत्र में हमने सेवा क्षेत्र को रखा। हमने पहले ही पढ़ा चुका है सर, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, इक्कीस नंबर की तरफ, ठीक है। आइएगा इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, मैं तो बस एक ही बातें कहूंगा क्योंकि आज की क्लास में हमने बहुत कम बातें कर रहा हूं सर। मैं एक ही बातें कहूंगा मेरे दोस्त कि सच में आपको Economics से प्यार करनी है, मोहब्बत करनी है, एसएसटी का सभी सब्जेक्ट को फोड़नी है, तो Economics का इस क्लास में आपको हम टेंशन खत्म कर देंगे सर, ठीक है। हाँ, कहता है क्या कि मानव पूंजी के प्रमुख घटक कितने हैं, मतलब मानव पूंजी के प्रमुख घटक कितने हैं, तो मानव पूंजी के प्रमुख घटक छह नहीं है, चार नहीं है, आठ नहीं है, कितना है, पांच है, ठीक है। मानव प्रमुख, मानव पूंजी के प्रमुख घटक कितने हैं, तो पांच है, ठीक है सर। आइएगा सवाल नंबर कितना, इक्कीस की तरफ। इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, कौन बीमारू राज्य नहीं है, मतलब हमें बताना है कि कौन सा राज्य है जो बीमारू राज्य नहीं है। देखो सर, जहां जनसंख्या ज्यादा वो बीमारू राज्य होबे करेगा, क्योंकि जनसंख्या ज्यादा तो गरीबी ज्यादा, और गरीबी ज्यादा तो बेरोजगारी ज्यादा, बेरोजगारी ज्यादा तो बीमारी ज्यादा। <laughs> ठीक है सर, हमने क्या कहा जी कि कौन बीमारू राज्य है। देखो सर, बीमारू राज्य नहीं है तो हमारा बिहार बीमारू राज्य है, मध्य प्रदेश भी बीमारू राज्य है, उड़ीसा भी बीमारू राज्य है, लेकिन कर्नाटक जो है ना वो हमारा बीमारू राज्य नहीं है, ठीक है। हमसे पूछा कौन बीमारू राज्य नहीं है, तो कर्नाटक हमारा बीमारू राज्य नहीं है, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, तेईस की तरफ, ठीक है सर। हम्म, तेईस नंबर क्वेश्चन को जरा देखिएगा दिल से। कहता है ना कि कौन सी सेवा गैर सरकारी है, हाँ कौन सी सेवा गैर सरकारी है। देखो सर मेरी बात तो समझना, कौन सी सेवा गैर सरकारी है? सैन्य सेवा सरकारी है, वित्त सेवा सरकारी है, मॉल सेवा जो है ना वो हमारा क्या है, गैर सरकारी है, ठीक है। रेल सेवा सरकारी है, लेकिन मॉल सेवा क्या हमारा है, गैर सरकारी है, ठीक है। आइएगा कितना, चौबीस नंबर की तरफ। कहता है ऊर्जा के प्रमुख स्रोत क्या है, ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है। हमसे पूछा है कि ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है, तो कोयला है या फिर पेट्रोलियम है या फिर विद्युत है या फिर ये सभी है। देखो सर, हमसे बोला है कि ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है, तो ऊर्जा का मुख्य स्रोत कोयला है। सबसे पहला क्या है, कोयला। ऊर्जा का मुख्य स्रोत कोयला है, और ऊर्जा का मुख्य स्रोत जितना कोयला है उतना ही पेट्रोलियम है, ठीक है, उतना ही क्या है, पेट्रोलियम है। ऊर्जा का मुख्य स्रोत जितना कोयला है उतना ही पेट्रोलियम है, और जितना पेट्रोलियम है उतना ही विद्युत है, ठीक है। यानी कहने का सेंस है कि हमारा ये क्या हो जाएगा, सभी हो जाएगा। हमसे पूछा है कि ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है, तो ऊर्जा का मुख्य स्रोत कोयला भी है, पेट्रोलियम भी है, और क्या विद्युत भी है, ठीक है। यानी कहने का सेंस है ऑप्शन नंबर क्या मारेंगे, डी मारेंगे सर, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, पच्चीस की तरफ। पच्चीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है।
कहा है कि नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है? तो अब देखो, नई आर्थिक नीति में उदारीकरण को सम्मिलित किया गया है, ठीक है, फिर निजीकरण को भी सम्मिलित किया गया है और वैश्वीकरण को भी सम्मिलित किया गया है, यानी उपयुक्त क्या हो जाएगा, सभी हो जाएगा। हमने क्या कहा कि नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है, मतलब नए आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है, तो नए आर्थिक नीति में उदारीकरण को भी सम्मिलित किया गया है, निजीकरण को भी सम्मिलित किया गया है, वैश्वीकरण को भी सम्मिलित किया गया। कहने कहने का सेंस है उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है सर। आइएगा सवाल नंबर 26 की तरफ आइएगा। 26 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने हैं? वैश्वीकरण का मुख्य अंग कितने हैं? तो वैश्वीकरण का मुख्य अंग 5 है, ये बात आपको पता होगा। और ये सवाल बहुत अच्छा है, ठीक है, तभी तो कहोगे कि बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे, और जैसा मेरा प्यार है जान तुझे किया हूं। आओ सर, हमने क्या कहा कि इनमें से कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? आए, हमने कहा कि इनमें से कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? देखो सर, फोर्ड मोटर्स हमारा बहुराष्ट्रीय कंपनी है, सैमसंग बहुराष्ट्रीय कंपनी है, कोको कोला बहुराष्ट्रीय कंपनी है। देखो सर, अच्छा बहुराष्ट्रीय कंपनी का मतलब होता है क्या कि वो कंपनियां जो करोड़ों की होनी चाहिए और दो या दो से अधिक देशों में व्यापार होनी चाहिए। हमने क्या कहा कि वो कंपनियां जो करोड़ों की पूंजी वाली कंपनियां होनी चाहिए और जिसका व्यापार दो या दो से अधिक देशों में होनी चाहिए। तो फोर्ड मोटर्स बहुत बड़ा कंपनी है, सैमसंग भी एक से दो देशों में ज्यादा है, ठीक है सर, कोको कोला भी एक से दो देशों से ज्यादा है, ठीक है, यानी कहने का सेंस है हमारा इनमें ये सभी हो जाएगा, ठीक है। आइएगा 28 नंबर क्वेश्चन की तरफ। 28 नंबर सवाल क्या कहता है, जरा गौर करना। कहता है ना कि भारत उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? 1986 में, 1980 में और 1987 में, 1988 में। हमें क्या बोला है सर, सवाल को जरा गौर से पढ़ना। हमने क्या कहा कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा, तो भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई थी? 1986 में हुई थी। इस बात को नोट कर लो। हमने क्या कहा कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा 1986, अधिनियम की घोषणा 1986, ठीक है सर। आइएगा सवाल नंबर कितना, 29 की तरफ आइएगा। 29 नंबर सवाल क्या कहता है, जरा गौर फरमाइएगा। कहता है उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? हमें बोला है कि उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया जा, सॉरी 17 मार्च को मनाया जाता है, 15 मार्च को मनाया जाता है, 19 अप्रैल को मनाया जाता है, 22 अप्रैल को मनाया जाता है। मेरे दोस्त ये 29 नंबर सवाल जो है ना वो आपको कमेंट करने वाले सवाल हैं, ठीक है। तो प्लीज आप सब अपनी हिम्मत को देख लो कि आप में कितना हिम्मत है। हालांकि इसका आंसर तो मैंने बोल ही दिया था। कहता है उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 17 मार्च को नहीं 15 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। यानी कहने का सेंस है ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अगला क्या कहता है सवाल नंबर 30, यानी कहने का सेंस है कि हम लोग 30 क्वेश्चन को कवर कर चुके हैं, ठीक है, लेकिन हमें जो है ना वो पूरा का पूरा अर्थशास्त्र को फोड़ना है। तो इसके लिए सर आपको बने रहना होगा, देखते रहना होगा, प्यार करना होगा, मोहब्बत करना होगा, ठीक है सर। कहता है राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर क्या है? <laughs> राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर क्या है? देखो सर हमें बोला है ना राष्ट्रीय, राष्ट्रीय उपभोक्ता, ठीक है, राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर, ठीक है। तो राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर है अठारह डबल जीरो ग्यारह चार हजार, ठीक है सर। ये हमारा राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर है, ठीक है। यानी कहने का सेंस है ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी होगा। बट ये बताना सर ये क्लास आपको कैसा लग रहा है, सच में ये क्लास अच्छा लग रहा है ना तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताना। लेकिन एक चीज जरूर कमेंट करना मेरे दोस्त, मिशन, मिशन 475 प्लस, ठीक है, यानी मिशन 95% प्लस जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, ठीक है। चलिए कहता है क्या सर कि स्वर्ण भूषणों की परिशुद्धता को सुनिश्चित करने के लिए मान्यता प्राप्त चिन्ह का होना आवश्यक है। देखो सर, यानी कहने का सेंस है कि जब हम लोग सोना खरीदते हैं ना तो उसका सबसे पहचान क्या है, तो सोना होल मार्क हमको देखा जाता है, ठीक है। क्या देखा जाता है, होल मार्क देखा जाता है, ठीक है। आइएगा 32 नंबर क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। कहता है क्या कि उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना लगता है। अगर उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना लगता है, जब आपको बोलेगा किसके द्वारा शिकायत करना है, हमें बोलेगा किसके द्वारा शिकायत करना है, तो उपभोक्ता द्वारा शिकायत करना है। किसके द्वारा शिकायत करना है? अगर बोलेगा कि उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने का शुल्क कितना लगता है, तो उपभोक्ता द्वारा 50 रुपया लगता है, ठीक है। हमें बोला है कि उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना लगता है, तो उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना लगता है, 50 रुपया लगता है। यानी कहने का सेंस है ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, 33 की तरफ। 33 नंबर क्वेश्चन का कहता है कि निम्नलिखित में कौन मिश्रित अर्थव्यवस्था की विशेषता है। यानी कहने का सेंस है कि इनमें से कौन मिश्रित अर्थव्यवस्था की विशेषता है, मतलब मिश्रित अर्थव्यवस्था का मतलब उदाहरण है। तो हमें कहता है कि निजी क्षेत्र, सही बात। देखो सर, जहां जिस राज्य में, जिस देश में निजी और सरकारी सार्वजनिक दोनों नहीं मिला हुआ रहेगा तो वो सर, वो राज्य, वो देश कभी विकास नहीं करेगा, ठीक है। तो हमसे यही बोला है ना सर कि निम्नलिखित में कौन मिश्रित अर्थव्यवस्था का विशेषता है, तो निजी क्षेत्र भी है बहुत जरूरी, क्योंकि देखो प्राइवेट हॉस्पिटल नहीं रहेगा तो आदमी कितना डेट हो जाएगा, ठीक है। तो निजी क्षेत्र भी होना बहुत जरूरी है, ठीक है, और सार्वजनिक क्षेत्र भी होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो गरीब आदमी के पास पैसा नहीं रहेगा तो वो अपना मतलब, अ, कैसे पढ़ाई कर पाएगा, वो कैसे मतलब हॉस्पिटल में इलाज करा पाएगा। क्योंकि आज अगर मैं आपको पटना की स्थिति बताता हूं मेरे दोस्त, नॉर्मली अगर आपको टाइफाइड भी हो गया है ना, नॉर्मली टाइफाइड और नॉर्मली डेंगू भी अगर आपको हो गया ना, और पटना के अगर कोई अच्छा मतलब नॉर्मल हॉस्पिटल में जाकर के एडमिट हो जाओगे ना, तो मिनिमम फी आपसे बीस हजार रुपया जट ही लेगा और दो दिन एडमिट करिए लेगा। नॉर्मल मैं हॉस्पिटल की बात बता रहा हूं, और मेदांता और पारस हॉस्पिटल में जब भर्ती हो गए ना तो पता चलेगा कि हम जैसे इंसान का खेत भी बेचना पड़ेगा। <laughs> ठीक है सर, हाँ, तो यही सब चीजें हैं जो मतलब समझना है और लाइफ में ये सब चीजों को तो फील करना है। लाइफ में जब ये सब चीजों को फील करोगे ना मेरे दोस्त, तो लाइफ बहुत आगे तक जाएगी। अरे वो इंसान ही इंसान कैसा जो अपने बारे में सोचे ना, वो इंसान ही इंसान कैसा जो अपने माता पिता के बारे में सोचे ना, वो इंसान ही इंसान कैसा जो अपने फैमिली के बारे में सोचे ना, वो इंसान ही इंसान कैसा जो अपने करियर के बारे में सोचे ना। इसका मतलब वो इंसान ही नहीं, वो मतलब जानवर भी सर अपने खाना के लिए सोचता है, और जानवर भी मतलब जो होता है ना मेरे दोस्त, वो भी हल्का समझदार होता है। लेकिन आप तो इंसान है, तो आप में इतनी ताकत है कि आप पूरे युग को बदल सकते हो, बट आप में वो ताकत है कि गए मास्टर जी तनी लंबा ना फेंक दिए। <laughs> ठीक है सर, आइएगा। हमने क्या कहा, हमने कहा निम्नलिखित में कौन मिश्रित अर्थव्यवस्था है, तो निजी क्षेत्र हमारा मिश्रित अर्थव्यवस्था है और सार्वजनिक यानी दोनों का और खा दोनों हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों हो जाएगा सर। ठीक है, हाँ आइएगा। अगला क्या कहता है, चौंतीस नंबर क्वेश्चन कहता है ना कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत का मुख्य उद्देश्य, मुख्य आर्थिक उद्देश्य क्या था। हमने क्या कहा, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत का मुख्य आर्थिक उद्देश्य है क्या, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत का मुख्य आर्थिक उद्देश्य क्या है, तीव्र आर्थिक विकास या फिर उत्पादन रोजगार सृजन या फिर निर्धनता निवारण या फिर उपयुक्त सभी। देखो सर, हमें बोला है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत का मुख्य आर्थिक उद्देश्य क्या रहा, तो आर्थिक उद्देश्य रहा कि तीव्र आर्थिक विकास होना चाहिए, उत-, उत्पादक रोजगार सृजन होनी चाहिए मतलब वृद्धि होनी चाहिए, निर्धनता निवारण होनी चाहिए, यानी कहने का सेंस ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा। ठीक है, आइएगा सवाल नंबर कितना, 35 की तरफ आइएगा सर। 35 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि आर्थिक विकास की माप के लिए सबसे उपयुक्त सूचक, अ, सूचकांक कौन है। हमने क्या कहा, आर्थिक विकास की माप के लिए सबसे उपयुक्त सूचकांक कौन है। आर्थिक विकास की माप के लिए सबसे मतलब उपयुक्त सूचकांक कौन है, राजकीय आय या फिर प्रति व्यक्ति आय या फिर, अ, राजनैतिक, अ, अस्तित्व या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से जल्दी कमेंट करो 35 नंबर क्वेश्चन सर। देखो सर मेरी बातों को समझना, हमने क्या कहा कि आर्थिक विकास की माप के लिए उपयुक्त सूचकांक क्या है, तो हमारा राजकीय आय नहीं होगा, हमारा प्रति व्यक्ति आय होगा, नहीं कहने का सेंस ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो बी हो जाएगा सर। ठीक है, आइएगा सवाल नंबर कितना, 36 की तरफ। 36 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्न अंकित में मतलब निम्नलिखित में या फिर निम्न अंकित में कौन सामाजिक संरचना का अंग है। निम्नलिखित में कौन सामाजिक संरचना का अंग है। सामाजिक संरचना का अंग है मतलब शिक्षा और प्रशिक्षण, समाज शिक्षा और प्रशिक्षण के बगैर अधूरा है, ठीक है। स्वस्थ सेवाएं, आवास, उपयुक्त सभी, ये कहने का सेंस है कि ये भी जरूरी है, ये भी जरूरी है, ये भी जरूरी है और हमारा उपयुक्त सभी हो जाएगा, मतलब तीनों का तीनों ऑप्शन क्या है, सही है, तो डी मार देंगे, ठीक है। आइएगा अगला क्या कहता है, सैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है निम्नांकित में कौन नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है। देखो सर हमें बोला है नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन, तो मेरी बातों को समझना कि जब बोलेगा नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन ना, नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन कौन है, नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन कौन है, नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन कौन है। देखो सर मेरी बातों को समझना, देखो यहां समझना, कोयला, अच्छा एक बार जब कोयला जल जाएगा तो क्या कोयला दोबारा यूज किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता है। इसका मतलब ये क्या हमारा है, तो ये अनवीकरणीय है, ठीक है। ये हमारा क्या है, अनवीकरणीय है, ठीक है सर। आ जाना, क्यों? क्योंकि कोयला एक बार उपयोग हुआ, बार बार उपयोग नहीं होगा। पेट्रोलियम, पेट्रोल एक बार जल जाएगा तो वो दोबारा उपयोग नहीं होगा, इसका मतलब ये भी क्या है, तो अनवीकरणीय है। क्या है? अनवीकरणीय है, ठीक है सर। आ जाइएगा। अब समझना, गैस भी एक बार जल जाएगा तो दोबारा प्रयोग नहीं होगा, इसका मतलब ये भी अनवीकरणीय है। भूमिगत जल, भूमिगत जल एक ऐसा चीज है कि कितना उपयोग कर लोगे तो वो कभी खत्म होगा ही नहीं, ठीक है सर। तो हमसे यही बोला गया है कि नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन कौन है, तो नवीकरणीय संसाधन वो संसाधन होती है जिसको एक बार उपयोग करने के बाद बार-बार उपयोग में लाया जा सकता है। क्या एक बार पानी का उपयोग कर लेंगे तो दोबारा पानी का उपयोग नहीं करेंगे? करेंगे सर, ठीक है। तो जिसको एक बार उपयोग, भूमिगत जल मतलब भूमि से एक बार चपकल से एक बार पानी निकाल लेंगे तो कि दोबारा उस चपकल से पानी नहीं निकलेगा, निकलेगा ना रे बकलोल। तो यही बात हम बोलना चाह रहे हैं कि नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन, नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन का मतलब होता है कि वैसा संसाधन जो कभी खत्म ही नहीं होता है, ठीक है। तो भूमिगत जल कभी खत्म होता है? कभी नहीं होता है। लेकिन कोयला एक बार जला दोगे तो तुरंत ही खत्म हो जाएगा। पेट्रोलियम अगर ऐसा होता ना तो हम तो और बढ़िया गाड़ी से चलते, ठीक है। अभी तो ऐसे नॉर्मल गाड़ी चलते हैं जो तीस का माइलेज दे देता है, ठीक है। हाँ मतलब पेट्रोल भी खर्चा होता है भाई। फिर गैस, ठीक है सर, ये सब एक बार खत्म हो जाता है तो बार बार उपयोग नहीं होता है, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, अड़तीस नंबर की क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अड़तीस नंबर सवाल क्या कहता है, कहता है निम्न को प्राथमिक क्षेत्र भी कहा जाता है। देखो सर ये अड़तीस नंबर क्वेश्चन आपको अभी का अभी, और आपको है मेरा कसम और आपको है उनकी कसम, उनके मतलब समझा ना, जिससे आप प्यार करते हो। आ, ये सबसे पहला क्वेश्चन, इस क्लास का सबसे पहला सवाल हमने आपको यही करवाया है, तो ये तो कमेंट करना बनता है सर, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, उनचालीस की तरफ। उनचालीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, जरा शिद्दत और प्यार और मोहब्बत के साथ देखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का, उनचालीस कहता है ना, किस क्षेत्र को द्वितीय क्षेत्र कहा जाता है। देखो सर किस क्षेत्र को द्वितीय क्षेत्र कहा जाता है, तो प्राथमिक क्षेत्र को कृषि क्षेत्र कहा जाता है, द्वितीय क्षेत्र को उद्योग क्षेत्र कहा जाता है, सेवा क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र कहा जाता है। तो हमसे पूछा कि द्वितीय क्षेत्र किसे कहा जाता है, तो द्वितीय क्षेत्र आपको उद्योग क्षेत्र को कहा जाता है, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, चालीस की तरफ। चालीस नंबर क्या कहता है कि मुद्रा का प्रयोग से किसका लाभ हुआ, यानी जब से मुद्रा का प्रयोग होने लगा उस टाइम से किसको लाभ हुआ। देखो मुद्रा का प्रयोग से किसको लाभ हुआ, तो उपभोक्ताओं को लाभ हुआ, उत्पादकों को लाभ हुआ। जब मुद्रा का प्रयोग होने लगा, हमारे देश में वस्तु विनिमय प्रणाली खत्म हो गया, मुद्रा प्रणाली आ गया, तब से किसको लाभ हुआ, तब से मतलब किसी भी वस्तु का कीमत पता चलने लगा। ऐसे क्या होता था ना, देखो ऐसे पहले क्या होता था ना कि सपोज मान लो कि हमको चावल की जरूरत है, हमारे घर में चावल नहीं है और तुम्हारे घर में गेहूं की जरूरत है, ठीक है, तो हमारे घर में गेहूं ज्यादा है और तुम्हारे घर में चावल ज्यादा है, तो हम क्या करते थे कि हम आपको अपना गेहूं दे देते थे और आप हमको अपना चावल दे देते थे, जिससे वस्तु से वस्तु का लेन देन होता था। तो पहले हम लोग का था वस्तु विनिमय प्रणाली। अब जरा जाके मांगो ना कि हम, हम दे देते हैं एक किलो चावल, तू एक किलो दाल दे नो दे, <laughs> तो लतिया देगा, क्योंकि उसको पता है कि दाल महंगा बिकता है। <laughs> ठीक है, तो अब हो गया मुद्रा प्रणाली। ठीक है सर, तो हमें क्या कहता है कि मुद्रा के प्रयोग से किसको लाभ होता है, तो मुद्रा के प्रयोग से उपभोक्ताओं को लाभ होता है और उत्पादकों को लाभ होता है। नहीं कहने का सेंस है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, आइएगा सवाल नंबर कितना मेरे दोस्त, तो इकतालीस की तरफ। इकतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि मुद्रा के प्रयोग से किसको प्रोत्साहन मिला, मुद्रा के प्रयोग से किसको प्रोत्साहन मिला। ठीक है, देखो सर हमें बोला है कि मुद्रा के प्रयोग से किसको प्रोत्साहन मिला, तो बचत में भी हुआ, मुद्रा का जब प्रयोग होने लगा तो लोग बचत करने लगा, पैसा बचाने लगा, पूंजी का निर्माण होने लगा, लोग पूंजी का निर्माण करने लगा कि नहीं पूंजी बना करके रखना चाहिए, ऋणों का लेन देन होने लगा जब मुद्रा का प्रयोग होने लगा तो, यानी कहने का सेंस है ये तीनों हो जाएगा। ठीक है, आइएगा सवाल नंबर कितना, इकतालीस नंबर की तरफ आइएगा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, जरा पेशेंस बना करके रहिएगा क्वेश्चन पे। ठीक है, क्वेश्चन कहता है ना मेरे दोस्त क्या कि पूंजी का निर्माण होता है, आए पूंजी का निर्माण होता है कहां पे, पूंजी का निर्माण कहां पे होता है, जरा एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करना सबको शिद्दत और प्यार और मोहब्बत से। कहता है उपभोक्ताओं द्वारा, विनियोग द्वारा, या फिर बचत द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। हमें बोला है सर कि पूंजी का निर्माण कब होता है, जब आप पैसा कमाओगे और बचाओगे तभी ना पूंजी का निर्माण होगा, यानी कहने का सेंस क्या होगा, सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर कितना, तैतालीस की तरफ। कहता है कि शाखा का क्या अर्थ है, हमें बोला है कि शाखा का क्या अर्थ है। शाखा का मतलब होता है विश्वास करना, शाखा मतलब बैंक, बैंक पर हम, बैंक का क्या अर्थ है, तो लोग देखो सर घर में लोग एक आध करोड़ रुपया नहीं रखेगा लेकिन बैंक में एक करोड़ रुपया रख देता है, तो लोग क्या करता है, बैंक पे विश्वास करता है। ठीक है, ताकि लोगों को लगता है कि बैंक नहीं भागेगा। ठीक है, तो हमें यही बोला गया है कि शाखा का मतलब क्या होता है, तो शाखा का मतलब होता है विश्वास। ठीक है, शाखा का मतलब क्या होता है, विश्वास और ऋण लौटाने की क्षमता। शाखा का मतलब होता है विश्वास और ऋण लौटाने की क्षमता, यानी सी हो जाएगा, ए और बी क्या दोनों। हम लोग पैसा में जमा करते हैं तो वो ऋण सहित देता है हमको। ठीक है, तो इसीलिए हम लोग क्या कहते हैं, इसका अर्थ यही है।
आइएगा सवाल नंबर कितना, चौवालीस की तरफ। चौवालीस नंबर क्या कहता है कि व्यवसायी बैंकों द्वारा दिए जाने वाले ऋण को कहते हैं क्या? व्यवसायी बैंक द्वारा दिए जाने वाले ऋण को क्या कहते हैं? तो शाखा मुद्रा कहते हैं, बैंक मुद्रा कहते हैं, यानी ए और बी दोनों हो जाएगा, ठीक है। हमें बोला है कि व्यवसायी बैंकों द्वारा, किस बैंक द्वारा? तो व्यवसायी बैंकों द्वारा दिए जाने वाले ऋण को क्या कहते हैं? तो शाखा मुद्रा कहते हैं और बैंक मुद्रा कहते हैं, यानी सी हो जाएगा, ए और बी दोनों हो जाएगा, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर कितना, तो चौवा पैंतालीस की तरफ। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि विनिमय की प्रारंभिक अवस्था में मनुष्य व्यापार किस प्रकार आधारित था? मतलब कहा है कि विनिमय की प्रारंभिक व्यवस्था में, कौन व्यवस्था में? विनिमय की प्रारंभिक व्यवस्था में, मतलब विनिमय का पहला माध्यम क्या था? तो वस्तु विनिमय प्रणाली था, ठीक है। हमें बोला है कि विनिमय की प्रारंभिक अवस्था में मनुष्य का व्यापार किस पर आधार था? मतलब विनिमय का सबसे पहला स्तर में मनुष्य का जो व्यापार था ना, वो वस्तु विनिमय प्रणाली पे था, यानी वस्तु से वस्तु का लेन देन था, वस्तु विनिमय प्रणाली था, यानी ए हो जाएगा, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर क्या होगा, छियालीस नंबर। कहता है क्या मेरे दोस्त कि राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना हुई थी कब? हमने क्या कहा, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को हुआ था, ठीक है। हमने क्या कहा, हमने कहा ना सर कि राष्ट्रीय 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 कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, ठीक है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना कब हुआ था? तो राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना हुआ था 12 जुलाई, कितना जुलाई को मेरे दोस्त? 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को हुआ था। इसको क्या कर लेना, नोट कर लेना सर, ठीक है। हमने क्या कहा, हमने कहा है ना सर कि राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना कब हुआ था? तो 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाए, सॉरी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कितना, उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को। देखो सर, आपको ए बी टिक कराने से कोई फायदा नहीं है। अगर हमारा ए बी टिक करावे के रहेगा ना रे, तो एक घंटा में हम 200 क्वेश्चन टिक करा देंगे ए बी। लेकिन सर ए बी टिक करने से क्या फायदा है? ए बी तो आपको बुक में भी टिक किया हुआ रहता है। सर पढ़ो ऐसा ना कि उससे रिलेटेड क्वेश्चन जब पूछे ना मेरे दोस्त तो बन जानी चाहिए, ठीक है। वैसा पढ़ाई करो सर। लोग ऑनलाइन का मजा नहीं ले पाते हैं सर। प्लीज मेरी बातों को समझा करो, अपने दिल पे हाथ रख करके पूछो अपने दिल से कि सच में रियलिटी पढ़ाई क्या है, और जहां पे तुम्हें रियल एजुकेशन दिखे वहीं पे तुम पढ़ाई करो। मैं ये नहीं कहता हूं कि तुम मुझसे पढ़ाई करो, नहीं मेरे दोस्त, मैं ये नहीं चाहता हूं, क्योंकि अगर मेरे में इतनी क्षमता नहीं कि मैं आपकी जिंदगी को बना सकता हूं, तो मेरे में ये कोई अधिकार नहीं है कि मैं आपका भविष्य को बर्बाद कर सकता हूं। नहीं मेरे दोस्त, अगर मैं बना नहीं सकता हूं तो मैं बर्बाद करने वाला हूं, कोई नहीं हो सकता हूं आपका, ठीक है। बट प्लीज आप लोग एजुकेशन को समझो और एजुकेशन का सही मजा लो और एजुकेशन का सही मायने लो, ऑनलाइन क्लासेस की सही मतलब लो, क्योंकि सर दुनिया मतलबी है, कुछ करोगे नहीं ना तो दुनिया लात मार देगी तुम्हें, ठीक है। अब तो देख रहा है अरे बीबी छोड़ के भी भाग जाती है <laughs> तो इसलिए पढ़ाई किया करो सर, ठीक है। आइएगा क्वेश्चन क्या कहता है सैंतालीस नंबर की तरफ। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखो हम आपको बता चुके हैं, ठीक है। कहता है भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, तो हमने आपको जस्ट पढ़ाया था कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, 1935 ईस्वी को हुई थी, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्य कार्य क्या है, देखो सर हमने क्या कहा, reserve bank of India, reserve bank of India का मुख्य कार्य क्या है, बैंकिंग व्यवस्था का निय-, नियमन, है ना। फिर कहता है कि शाखा मुद्रा का नियंत्रण, या फिर सरकार का बैंकर, या फिर ये सभी। देखो सर रिजर्व बैंक का मतलब ये भी है, ए भी है, ए भी, यानी हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा सर, ठीक है। चलिए आते हैं उनचास नंबर क्वेश्चन की तरफ। उनचास नंबर सवाल क्या कहता है, कहता है कि गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला मुख्य साधन क्या है। सवाल को समझना तब जाकर के क्वेश्चन को बनाना। हमने क्या कहा, हमने कहा कि गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला प्रमुख साधन क्या है। गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला प्रमुख साधन क्या है, तो देसी बैंकर या फिर व्यवसायी बैंक या फिर सहकारी बैंक या फिर इनमें से कोई नहीं। देखो सर गैर संस्थागत देसी बैंकर मतलब गांव में लोग जो होता है ना सर, एकदम, हाँ, तो समझ गया ना, ये गैर संस्थागत है, मतलब इसकी कोई संस्था नहीं है मेरे दोस्त, ठीक है। आइएगा, ये गैर कानून है, ठीक है। अगला, अगला क्या कहता है कि मानवीय पूंजी निर्माण के प्रमुख घटक क्या है। मानवीय पूंजी निर्माण के प्रमुख घटक क्या है, मानवीय प्र-, पूंजी निर्माण के प्रमुख घटक क्या है, तो मानवीय पूंजी निर्माण के प्रमुख घटक हमारा है स्वस्थ सेवाएं। मानवीय पूंजी निर्माण के प्रमुख घटक क्या है, तो स्वस्थ सेवाएं, आवास है, फिर शिक्षा और प्रशिक्षण है, यानी कहने का सेंस हमारा क्या हो जाएगा, उपयुक्त सभी हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो डी हो जाएगा, ठीक है। आइएगा इक्यावन नंबर क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। इक्यावन नंबर सवाल क्या कहता है, कहता है भारत में सेवा क्षेत्र का सामान्यतः कितने भा-, भागों में बांटा गया है। भारत में सेवा क्षेत्र को सामान्यतः कितने भागों में बांटा गया, तो सेवा क्षेत्र को, भारत में सेवा क्षेत्र को दो भागों में बांटा गया सर, ठीक है। भारत में सेवा क्षेत्र को कितने भागों में बांटा गया, तो दो भागों में बांटा गया, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, बावन की तरफ सर। ये बावन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, तो ग्रामीण सड़कों का निर्माण किस योजना के अंतर्गत किया जा रहा है। ग्रामीण सड़कों का निर्माण, आप देखना मेरे दोस्त 2017 से कि जो जो गांव में सड़क नहीं था वो गांव में भी सड़क पहुंच गया, तो किस योजना के अंतर्गत, राष्ट्रपति सड़क योजना के अंतर्गत या फिर प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत या फिर मुख्यमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत या फिर इनमें से सभी।
देखो सर, हमें कहता है ग्रामीण सड़कों का निर्माण किस योजना के अंतर्गत होती है? हमारे गांव के सड़कों का निर्माण किस योजना के अंतर्गत होती है? तो ये हमारा प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत होता है। यानी कहने का सेंस है ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अब पहले पानी पीने दो रे भाई, बड़ा तकलीफ है। <laughs> ठीक है, सच बताता हूं। आहा, पक्का कोई गाली दिया होगा। चलिए आते हैं सर हम लोग क्वेश्चन नंबर कितना, बावन। ठीक है, बावन हम लोग कर लिए हैं, बट ये बताना ये क्लास आपको कैसा लग रहा है, सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक करो ना, शेयर करो ना, सब्सक्राइब कर दो। <laughs> ठीक है सर, आइएगा क्वेश्चन नंबर कितना, बावन के बाद क्या होता है, तिरपन होता है। ठीक है सर, तिरपन नंबर क्या कहता है क्वेश्चन, जरा गौर करना। कहता है आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र आपको सेवा क्षेत्र है, हम जस्ट हमने आपको भी पढ़ाया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कहता है चौवन नंबर कि निम्नांकित में कौन संचार सेवा का अंग है? निम्नांकित में कौन संचार सेवा का अंग है? निम्नलिखित में कौन संचार सेवा का अंग है? तो संचार, देखो संचार सेवा, संचार का मतलब क्या होता है? तो संचार का मतलब होता है कि मतलब लोगों के बातों को पहुंचाना, ठीक है, हर जगह, मतलब समाचार पत्र द्वारा हम लोगों की बातों को समझ पाते हैं, क्या-क्या हो रहा है देश में वो समझ पाते हैं, टेलीफोन के माध्यम से हम समझ पाते हैं लोगों की, फिर हम टेलीविजन के माध्यम से समझ पाते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ठीक है, आइएगा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, पचपन नंबर से। ठीक है, कहता है ना कि हमारे देश का कौन सा शहर सूचना प्रौद्योगिकी तथा सॉफ्टवेयर शक्ति का प्रतीक बन गया है। अच्छा, हमें बोला है ना कि हमारे देश का कौन सा शहर सूचना प्रौद्योगिकी तथा सॉफ्टवेयर शक्ति का प्रति, आ, प्रतीक बन गया है। कौन सा देश है जिसका प्रतीक बन गया है? सर देखो, जैसे बोलेगा ना मेरे दोस्त, हमसे कहा है ना कि हमारा देश का कौन सा शहर, हमारे देश का कौन सा शहर सूचना प्रौद्योगिकी तथा सॉफ्टवेयर शक्ति का प्रतीक बन गया है, तो दिल्ली नहीं होगा, मुंबई नहीं होगा, हमारा बेंगलुरु जो है वो सॉफ्टवेयर और किसका, प्रौद्योगिकी का, सूचना प्रौद्योगिकी का क्या बन चुका है, शक्ति का प्रतीक बन गया है। ठीक है, आइएगा क्वेश्चन नंबर छप्पन की तरफ। छप्पन क्या कहता है कि भारत की परिवहन सेवाओं में कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? हमारा भारत की परिवहन सेवा, सेवा में कौन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है? देखो सर, सड़क सेवा तो ठीक है, लेकिन रेल सेवा आ, सबसे बढ़िया क्या होगा सर, रेल सेवा। ठीक है, क्या होगा, रेल सेवा, यानी ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि सब इंसान जहाज नहीं चढ़ सकता है। ठीक है, हाँ, और रेल में बिना टिकटों को लोग आदमी सफर कर लेता है। ठीक है, आइएगा, हालांकि स्टूडेंट को तो टिकट बिना सफर करना ही चाहिए, ये तो रियलिटी, क्योंकि जब भी मतलब हम भी जब तक पैसा नहीं कमाते थे ना रे, तब तक हम टिकट आज तक कभी टिकट कटे भी नहीं किए थे, रियलिटी बताते हैं।
ए, कभी कभी मन होता था तो एसीओ में घुस जाते थे, ठीक है। तो स्टूडेंट क्या टिकट कटाएगा बेचारा, वो दस रुपये का सब्जी खरीदता है, वो सोचता है कि दस रुपये बचा लेंगे तो सब्जी खरीद लेंगे, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट की लाइफ एक ऐसी लाइफ होती है ना मेरे दोस्त, जो रियलिटी बताता हूं, मैंने फील किया है, मैंने चीजों को समझा है, मैंने चीजों को देखा है अपनी आंखों से, मैंने खुद पे मैंने बिताया है मेरे दोस्त, ठीक है। तो मैं क्या कहूं, जब स्टूडेंट लाइफ की बात होती है ना तो ऑटोमेटिक इंसान की आंखों में आंसू आ जाती है, ठीक है। मैं ये नहीं कहता हूं कि मैं अकेला इंसान हूं जो मैंने स्ट्रगल किया, नहीं, वो हर इन, वो हर स्टूडेंट स्ट्रगल करता है, क्योंकि रियल स्टूडेंट वही होगा जिसकी लाइफ कठिनाई में होती है, ठीक है। आइएगा अगला क्या कहता है, कहता है भारत का पहला टेलीविजन केंद्र कहां स्थापित हुआ था। हमसे पूछा कि भारत का पहला टेलीविजन केंद्र कहां स्थापित हुआ था, तो भारत का सबसे पहला टेलीविजन केंद्र कहां स्थापित हुआ था, तो दिल्ली में हुआ था। कहां हुआ था? दिल्ली में, ठीक है। आइएगा क्वेश्चन नंबर कितना, अंठावन की तरफ। अंठावन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी। हमें बोला है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी, 1990 में, 1991 में, उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ संतानवे में। देखो हमें बोला है विश्व व्यापार संगठन, हमें क्या बोला है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी, ठीक है। हमने क्या कहा, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ पंचानवे में, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन अगला क्या कहता है कि वैश्वीकरण से भारत को क्या लाभ होने का संभावना है। वैश्वीकरण से भारत को क्या लाभ होने की संभावना है, तो कहता है कुशलता में वृद्धि, सही बात, रोजगार की अवसरों में वृद्धि, सही बात, उत्पादकता में वृद्धि, सही बात, यानी कहने का सेंस है हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है सर, तो अगला क्वेश्चन साठ नंबर, ठीक है। साठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि उपभोक्ता जागरण के लिए भारत सरकार सबसे प्रचलित नारा कौन दिया था। अच्छा नारा है क्या, भारत सरकार का सबसे प्रचलित नारा क्या है, कहता है उपभोक्ता जागरण के लिए, मतलब उपभोक्ताओं को जगाने के लिए भारत सरकार का सबसे प्रचलित नारा क्या है। उपभोक्ताओं को जगाने के लिए भारत सरकार का सबसे प्रचलित नारा क्या है, तो जागो ग्राहक जागो, या फिर धोखाधड़ी से बचो, या फिर सजग उपभोक्ता बनो, सजग उपभोक्ता बनो, या फिर अपने अधिकारों को पहचानो, ठीक है। भारत सरकार द्वारा कौन सा नारा है जो सबसे प्रचलित नारा है, भारत सरकार द्वारा कौन सा नारा है जो सबसे प्रचलित नारा है, तो हमसे बोला है कि उपभोक्ता जाग, जागरण के लिए, मतलब उपभोक्ता को जगाने के लिए भारत सरकार द्वारा कौन सबसे प्रचलित नारा है, तो जागो ग्राहक जागो, ठीक है, ये सबसे प्रचलित नारा है मेरे दोस्त, ठीक है।
अगला आइएगा, अगला इकसठ नंबर क्या कहता है क्वेश्चन, कहता है भारत उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? भारत उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा 1986 में, 1980 में, 1987 में, 1988 में। तो जैसे ही बोलेगा उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा, तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा 1986 में हुई थी, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, बासठ नंबर की तरफ। बासठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? सूचना का अधिकार जो है ना वो किस प्रकार का अधिकार है? वैधानिक अधिकार है, ऐच्छिक अधिकार है, धार्मिक अधिकार है, परंपरागत अधिकार है। देखो सर, हमें बोला है ना कि सूचना का अधिकार किस अधिकार, तो सूचना का जो अधिकार है ना, सूचना का हमने क्या कहा सर, हमने कहा है ना कि सूचना का, सूचना का जो अधिकार है ना, सूचना का एक ऐसा अधिकार है जो हमारा वैधानिक अधिकार है। कैसा अधिकार है? ये हमारा वैधानिक अधिकार है, ठीक है। तो हमसे बोला है कि सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है, तो सूचना का अधिकार आपका वैधानिक अधिकार है, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो आपको ए हो जाएगा, ठीक है। आते हैं सवाल नंबर कितना, तिरसठ की तरफ। तिरसठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि भारत में सूचना के अधिकार अधिनियम पारित कब हुआ? भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम पारित कब हुआ? भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम पारित कब हुआ? तो सूचना का अधिकार अधिनियम जो पारित हुआ था ना वो भारत में, वो अक्टूबर में हुआ था। कब हुआ था? अक्टूबर उन्नीस सौ दो हजार पांच को हुआ था, ठीक है। हमने क्या कहा कि भारत में सूचना के अधिकार का अधिनियम पारित हुआ था कब? भारत में सूचना के अधिकार का अधिनियम पारित कब हुआ था? तो अक्टूबर 2005 में हुआ था, यानी कहने का सेंस है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। आते हैं चौसठ नंबर सवाल की तरफ, ठीक है। कहता है कि उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? हमने तो ये चौसठ नंबर क्वेश्चन आपको कमेंट करना चाहिए, क्योंकि ये सवाल हमने आपको पढ़ाया है मेरे दोस्त। जल्दी से जल्दी चौसठ नंबर सवाल को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, ठीक है। सबको ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा, ठीक है। कहता है उपभोक्ता जागरूकता आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? अच्छा, कहां से प्रारंभ हुआ? हमने क्या कहा, उपभोक्ता जागरूकता आंदोलन कहां से प्रारंभ हुआ? उपभोक्ता जागरूकता आंदोलन कहां से प्रारंभ हुआ? तो अमेरिका से हुआ, फ्रांस से हुआ, इंग्लैंड से हुआ, या फिर जर्मनी में हुआ? कहां हुआ था? देखो, उपभोक्ता जागरूकता आंदोलन कहां प्रारंभ हुआ था? तो ये इंग्लैंड में हुआ था। कहां हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था, ठीक है। आइएगा सवाल नंबर कितना, छियासठ की तरफ। छियासठ नंबर क्या कहता है कि सर्वप्रथम किस देश में उपभोक्ता अधिकारों की घोषणा हुई? सर्वप्रथम किस देश में उपभोक्ता अधिकार की मतलब घोषणा हुआ था? कौन सा देश था जहां उपभोक्ता अधिकार की घोषणा हुई थी? शुरुआत तो इंग्लैंड से, लेकिन घोषणा कहाँ हुई थी? तो घोषणा आपको हमारा संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में हुआ था, ठीक है। कहाँ हुआ था घोषणा? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में हुआ था, ठीक है। आइएगा क्वेश्चन नंबर कितना, सड़सठ की तरफ। कहता है उपभोक्ता आंदोलन आ, आ, मतलब मनाए जाते हैं कब? अच्छा, उपभोक्ता आंदोलन के प्रवक्ता माने जाते हैं कौन? हमें बोला है क्या कि उपभोक्ता आंदोलन के प्रवक्ता माने जाते हैं कौन? राष्ट्रपति रूजवेल्ट या फिर प्रोफेसर मोहम्मद यूनिस या फिर रोल रोल्फ नादर या फिर आपको डॉक्टर कलाम, किसे माना जाता है सर? देखो हमें बोला उपभोक्ता आंदोलन के प्रवक्ता माने जाते हैं कौन? उपभोक्ता आंदोलन के प्रवक्ता जो माने जाते हैं वो आपको राष्ट्रपति रूजवेल्ट माने जाते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, ठीक है। अगला कहता है कि उपभोक्ता शोषण के प्रमुख कारक क्या है? उपभोक्ता शोषण के प्रमुख कारक क्या है? तो सूचना का अभाव, वस्तुओं की आ, सीमित आपूर्ति या फिर उपभोक्ताओं की अज्ञानता या फिर ये सभी। देखो सर हमें सवाल क्या बोला है कि उपभोक्ता शोषण का प्रमुख कारण क्या है? तो सूचना का अभाव, वस्तुओं की सीमित आपूर्ति या फिर उपभोक्ताओं की अज्ञानता या फिर इनमें सभी। तो इनमें सभी होगा, ठीक है। अब बताना मेरे दोस्त कि ये क्लास आपको कैसा लगा। सच में ये क्लास अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना तो बनता है, बट शिद्दत और प्यार और मोहब्बत के साथ सेशन को लाइक कर देना है और सेशन को अपने अपने दोस्तों के पास शेयर कर देना है। और डेली सुबह सात बजे शाम को छः बजे अपने सपना को साकार करने के लिए Sk Science Classes परिवार में जुड़ना है और अपने वो हर सपना को पूरा करना है जो आपकी आंखों में है, ठीक है। बाकी थैंक यू, लव यू, <laughs> देखते रहना, मजा आया तो कमेंट करो, ठीक है। बट हमें तो मजा आ गया सर आज की क्लास में, ठीक है। Thank you, love you.